नमस्कार, मैं हूं दिबांजलि मोइत्रा। राजस्थान का सियासी घमासान हाईकोर्ट में पहुंच गया। सचिन पायलट गुट की तरफ से डाली गई संशोधित याचिका पर राजस्थान हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। इस सुनवाई में सचिन पायलट खेमे को फौरी तौर पर थोड़ी राहत मिली। पायलट खेमे की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता हरीश साल्वे ने अपनी दलीलें रखी। उनके बाद अभिषेक मनु सिंघवी ने विधानसभा अध्यक्ष की ओर से पक्ष रखा। उन्होंने कहा कि पायलट खेमे की याचिका प्रीमैच्योर है, इसे खारिज किया जाए। जिसके बाद कोर्ट ने मामले पर सुनवाई सोमवार यानी 20 जुलाई सुबह 10 बजे तक के लिए टाल दी। हाईकोर्ट के डिवीजन बेंच में सुनवाई के दौरान पायलट खेमे की ओर से हरीश साल्वे ने दलील देते हुए कहा कि पायलट गुट ने दल बदल कानून का उल्लंघन नहीं किया, ऐसे में स्पीकर को नोटिस देने का अधिकार नहीं। साल्वे के बाद मुकुल रोहतगी ने अपनी दलीलें रखी। हाईकोर्ट में सचिन पायलट गुट की पैरवी के बाद स्पीकर की ओर से दलील देते हुए वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने इस याचिका को तत्काल खारिज करने की अपील की। सिंघवी ने पायलट गुट की इस याचिका को प्रीमैच्योर बताते हुए मांग की कि इसको खारिज कर दिया जाए, जिसके बाद हाईकोर्ट ने 20 जुलाई सुबह 10 बजे तक सुनवाई टाल दी।